सहर में एक फुट गड़ा खोते ही पानी ही पानी साथियों नमस्कार मैं हूँ कालू माली आप जुड़े हो मेरे चैनल से साथियों ये तस्पीरे जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बाड़ मेर सहर के अंदर ऐसी तस्पीरे पहले कभी आपने देखी नहीं होगी साथियों एक समय था तब बाड़ मेर को किसी अधिकारी की बाड़ मेर में ट्रांस्पोर होती थी तो उसे कहते थे इसे काले पानी की सजा दी है अब बाड़ मेर सहर के अंदर साथियों वाटर लोगिंग की इतनी बड़ी समस्या हो गई है कि कोई भी व्यक्ति अपने घर में अंडर ग्राउंड नहीं खुदवा सकता ये तस्पीरे जो आप अभी अपनी मुबाइल के स्किन पर जो देख रहे हो ये पुलीस थाना सदर की परीसर की है सत्यों पुलीस थाना सदर की परीसर में एक फुट गड़ा खोथते ही मिठा पानी आना सुरू हो जाता है तो ये तस्मीरे आप मैं आपको पूरी दिखाऊंगा, आप पूरी इन तस्मीरों को देखना, इस वीडियो को पूरा देखना, एक फुट गड़ा खोदते ही मिठा पानी आना सुरू हो जाता है जातियों, इतनी बड़ी बाडमेर सहर के अंदर वाटर लोगिंग की समस्या ह अब देखो, मैं आपको इस तस्मीरों में दिखा रहा हूँ, देख लो, पानी आना सुरू हो गया, इस ने एक फुट गड़ा खोदता है, बाडमेर सहर के सास्त्री नगर इलाका एक है, जो ऐसा इलाका है, उस सास्त्री नगर इलाके में एक फुट गड़ा खोदते ही, प कोई भी वहाँ अपने मकान का निर्मान करा दे, तो अंडरग्राउंड नहीं खोदा सकता है, बाडमेर जिलाकलक्टर, जो बाडमेर के जिलाकलक्टर है लोक बंदू, उनके बंगले में हमेशा एक टंकी पानी बार डालना पड़ता है, मसीन के जरिए, इत्ती बड़ी वा सरह जहां पर एक फुट गड़ा खोदा है, और मीठा पानी आना शुरू हो गया है, तो आप देखते रहो सातियों, पूरा एक फुट गड़ा खोदते ही, यहां पर पानी आना शुरू हो गया है, तो अभी सातियों इत तस्पीरों को देखो, और कैसे कितना तेज पानी आ आए तब देखना आप कितना तेज पानी आता है शेर करतो सातियों अब देख लो यह पानी आ गया देख लो सातिया यह देखो एक फुट गड़ा खोते ही यह है इसे कहते है वाटर लॉगिंग यह पानी आना शुरू हो गया है यह प्ली स्थाना सदर का परिशर और सेर के ऐ